Hello Friends, मेरा नाम जगविंदर है, इस वीडियो में हम जानते हैं Computer Networks के बारे में तो मुझे बहुत समय से काफी mails मिल रही थी कि कोई ऐसी सीरीज स्टार्ट की जाए तो बिल्कुल freshers के लिए हो यानि कि जिसमें बिल्कुल शिरू से Computer Networks के बारे में बताया जाए तो मैंने डिसाइड किया कि मैं एक ऐसी सीरीज स्टार्ट करता हूँ जिसमें Computer Networks को बिल्कुल basic से हम स्टार्ट करेंगे ये सीरीज useful हो सकती है and plus students के लिए plus बिल्कुल basics जानना चाहते हैं Networks की और उनके लिए जो CCNA पढ़ रहे हैं उनके लिए भी बहुत useful हो सकती है तो स्टार्ट करते हैं इस सीरीज का first lecture जो की है Computer Networks तो Computer Networks जानने के लिए सबसे पहले मुझे ये पता लगाना होगा कि Network है क्या Network का मतलब है Interconnection Interconnection मतलब जब चीजें जुड़ी होंगी तो उसको हम बोल देते हैं कि वो आपस में Interconnected है इसका दूसरे शब्दों में इसको बोलें कि वो Network है वो कोई भी चीज जब आपस में जुड़ी होगी तो उसको हम Network कहेंगे या Interconnected कहेंगे चाहे वो फिर लोगों का Group है जब लोगों के Group आपस में Connected होंगे तो उनको भी हम Network कहते हैं आजकल आपने देखा होगा कि कुछ Businesses जैसे कि Multilevel Marketing का बहुत Trend है जिसमें कि बहुत सारे लोग आपस में एक दूसरे से जुड़ते चले जाते हैं तो वहाँ पे वो लोग बोलते हैं कि मेरे इतने लोगों का Network है इसी तरीके से बहुत सारी Companies अपने Offices को Connect करती है तो हम उनको भी Network बोल सकते हैं हमारे Computer Field में, हमारे Information Technology World में Network का मतलब है ऐसे Points या ऐसे Computers या ऐसी Devices जो आपस में किसी ना किसी Communication Path से Connected हो वो Communication Path कैसा भी हो सकता है, वो Wired भी हो सकता है, Wireless भी हो सकता है जब भी Devices आपस में जुड़ेंगी तो हम उनको बोलते हैं कि ये Computer Networks हैं आज के सिनेरियों में अगर हम बात करें, कोई भी ऐसा आदमी नहीं है जो Network को Directly या Indirectly या Indirectly यूज ना कर रहा हो जब आप लोग चाहे वो गाउं में रहते हैं, चाहे वो शहर में रहते हैं, कहीं पे भी जब वो Banks को यूज कर रहे होते हैं, तो वो Indirectly Networks को ही यूज कर रहे होते हैं जब आप ATM से पैसा विड्रॉ कर रहे होते हैं, तब भी आप Network को यूज कर रहे होते हैं इसी तरीके से अगर आप railways में reservation करवा रहे होते हैं उस समय भी आप indirectly networks को use कर रहे होते हैं क्योंकि network वो सभी जो online system है reservation के लिए वो computer networks के उपर ही dependent है इसी तरीके से चाहे आप कोई form fill कर रहे हैं या फिर आप school college में बच्चों की fees दे रहे हैं कुछ भी आप कर रहे हैं तो आप किसी ना किसी तरीके से network से जुड़े हुए हैं हम अगर हम simple words में बोलें computer network क्या है आज कल computer network को simply network भी बोल दिये जाता है आप देखिएगा जब भी लोग आपस में बात कर रहे होते हैं networks के बारे में तो most of the time वो computer networks के बारे में ही बात कर रहे होते हैं हमारा computer network hardware devices, hardware components और computers का ऐसा collection है जो किसी ना किसी channel से wired या wireless से आपस में connected हों और उनका purpose एक दूसरे के साथ अपने resources और अपने information को share करना होना चाहिए अगर वो इन चीजों को कर रहे हैं, वो आपस में connected हैं और एक दूसरे के resources और information को share और use कर रहे हैं तो हम कहेंगे कि वो computers network में हैं सबसे simple network का example है, जैसे ही दो devices आपस में जुडेंगी तो हम उनको बोल देंगे network अगर हमारे पास दो computers भी हैं या दो laptops भी हैं और वो आपस में connected हैं किसी भी तरीके से चाहे wired या wireless तो इनके जुडने का एक purpose भी होना चाहिए और वो purpose क्या है कि एक दूसरे के data को use करना, एक दूसरे के resources को use करना जैसे कि एक computer के साथ अगर printer लगा है तो दूसरा उसको use कर पाए तो हम ये कह सकते हैं कि ये एक simple small computer network हमारा बन गया है तो इस वीडियो में हमने जाना simple computer networks के बारे में कि computer networks या simply networks होते क्या है अगले वीडियो में हम types of network के बारे में जानेंगे तो इस वीडियो में इतना ही, thanks for listening